इजराइल गजा के बीच जारी जंग को आज एक महीने पूरे हो गए हैं। एक तरफ इजरायली सेना ने बड़ा दावा करते हुए कहा कि इजरायली डिफेंस फोर्स के सैनिकों ने उत्तरी गजा पट्टी पर कब्जा कर लिया है, तो वहीं दूसरी तरफ यूएन युद्ध को खत्म करने के लिए लगातार अपील कर रही है। देखिए ये पूरी रिपोर्ट।
इजरायल और गजा के बीच चल रहा युद्ध हर गुजरते दिन के साथ तेज होता जा रहा है। युद्ध विराम के आसार दूर दूर तक नजर नहीं आ रही हैं। दोनों देशों के बीच जारी संघर्ष में सबसे ज्यादा नुकसान आम नागरिकों को हो रहा है। इस बीच सभी प्रमुख संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों के प्रमुखों ने इजरायल फिलिस्तीन के बीच चल रहे युद्ध में तत्काल मानवीय युद्ध विराम का आह्वान किया। यूएन एजेंसियों ने दोनों देशों के बीच चल रहे युद्ध को रोकने के लिए एक संदेश जारी किया। सभी ने एकजुट होते हुए कहा कि बस अब बहुत हो चुका। सभी प्रमुखों ने एक वीडियो जारी कर गजा में नागरिकों की जान जाने को लेकर नाराजगी भी जारी की। संयुक्त राष्ट्रीय प्रमुखों ने कहा कि लगभग एक महीने से दुनिया इजराइल और फिलिस्तीनी क्षेत्र में उभरती स्थिति को देख रही है और जान गंवाने और बिखरने के बढ़ते आंकड़े से सदमे और दहशत में है। तो वहीं संयुक्त राष्ट्रीय महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने कहा कि गजा में गहन रूप धारण कर रहा टकराव दुनिया को हिला रहा है। क्षेत्र में उथल पुथल मचने की वजह बना हुआ है, जिससे बड़ी संख्या में मासूम जिंदगियां संकट में है। यूएन प्रमुख ने जोर देकर कहा कि इस बर्बर भयावह विध्वंस से बाहर निकलने के लिए तत्काल कदम उठाने की जरूरत है। इस बीच यूएन और साझेदार संगठनों में काबिज फिलिस्तीनी इलाके में करीब 27 लाख लोगों तक मानवीय सहायता पहुंचाने के लिए 1.2 अरब डॉलर की अपील जारी की गई है। db live ki report.